सौ फीसदी प्लेसमेंट के साथ हम देंगे आपको मौका। Live twenty four media institute, admission open. Registration के लिए कॉल करें nine five six zero four six four one seven zero, nine five six zero four six four one seven zero.
वहीं यूपी के कन्नौज में तहसीलदार के साथ हुए मारपीट मामले में बीजेपी सांसद सुब्रत पाठक के साथ बीस अन्य लोगों पर एसटी एससी एक्ट के अलावा आईपीसी की धारा एक सौ सैंतालीस, चार सौ बावन, तीन सौ बत्तीस सहित कई और धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। आपको बता दें, गरीबों का राशन वितरण मामले में शहर कोतवाली के तहसीलदार और बीजेपी सांसद के बीच कहासुनी हो गई थी, जिसके बाद बीजेपी सांसद ने अपने साथियों के साथ मिलकर तहसीलदार की पिटाई कर दी थी।
मोबाइल नंबर पर माननीय सांसद जी का फ़ोन आया तो उन्होंने कहा कि हमने एक सूची भेजी थी परसों, तो उस पर राशन वितरण नहीं हुआ है। हमने यही बताया कि वो सूची हमने नायब साहब को दी थी, नायब साहब चिन्हित करके सभी लोगों को राशन उपलब्ध करा रहे हैं। तो सांसद जी ने कहा किसी व्यक्ति को नहीं दिया गया। तो हमने कहा सांसद वो नायब साहब सूची से वितरित किए हैं, अभी मैं दस मिनट में आपको बता रहा हूँ कितने लाभार्थियों को उसमें से वितरित कर दिया गया है और जो बचेंगे उनको उनको वितरित करा दिया जाएगा। तो इतना सुन इतना कहने के बाद सांसद जी जो है गाली देने लगे माँ बहन की। तो हमने कहा सांसद जी गाली मत दीजिए। तो कहें आ रहा हूँ मैं, गाली देते हुए कहे कि अभी मैं आ रहा हूँ, कहाँ बैठे हो, तहसील में आ रहा हूँ। तो मैंने ये डी एम साहब को, ए डी एम साहब को, एस डी एम साहब को बताया कि माननीय सांसद जी मुझको गाली दे रहे हैं और धमकी दिए हैं कि तहसील में आ रहा हूँ मारने। इसके बाद फिर जब बाद में पता चला कि वो आ रहे हैं तो मैंने एस डी एम साहब से बात की कि साहब वो आ रहे हैं यहाँ पर। तो साहब ने कहा कि आप वहाँ से हट जाइए। तो मैं आवास पर चला आया। फिर आवास पर सब लोग गेट खोल कर अंदर घुस गए, लगभग तीस पैंतीस की संख्या में थे माननीय सांसद। जब मेरा दरवाज़ा पीटने लगे, बच्ची और पत्नी मेरी अंदर से रोने लगी, तो मैं डर गया कि कहीं अंदर न घुस गए लोग, मेरी पत्नी वगैरह के साथ बदतमीजी करें मारें। तो मैं दरवाज़ा खोल कर बाहर आ गया तो वही सांसद जी बैठे थे मेरी कुर्सी पर। बाहर मैं जब बैठता हूँ वहाँ सांसद जी, माननीय सांसद जी बैठे थे। मैंने जी ने कहा कि ये तुमने मेरी सूची में वितरण क्यों नहीं किया? हमने कहा सर वितरित करा रहा हूँ, नायब साहब सूची वितरित करा रहे हैं। तो उन्होंने जो है मैं मोबाइल हाथ में लिया था, मोबाइल छीन लिए और बीस पच्चीस लोग थे और सांसद जी मुझे थप्पड़ से पीटने लगे। उनके साथ जो बीस पच्चीस लोग थे वो भी मुझे गिरा गिरा कर मारने लगे।